Welcome students to Dhyeya Nursing Academy. आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है health talk on alcoholism. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, health talk के अंदर आइडेंटिफिकेशन डेटा लिख लेंगे स्टूडेंट का, ठीक है। जिसके अंदर सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, नेम ऑफ स्टूडेंट, सब्जेक्ट लिख लेंगे, किस सब्जेक्ट के अंदर हम ये टॉपिक बनाने वाले हैं, फिर टॉपिक का नाम लिख लेंगे, मेथड ऑफ टीचिंग लिखेंगे, कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हैं हम, क्लास लिखेंगे, कौन सी क्लास में है, हैबिट्स के बारे में लिखेंगे, फिर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखने वाले हैं हम, भाई आपके ग्रुप के अंदर कितने स्टूडेंट्स हैं जिनको, जिनको आप health talk प्रोवाइड करवा रहे हो, ठीक है, इन्फॉर्मेशन जिनको दे रहे हो। इसके बाद टाइम ड्यूरेशन के बारे में लिखेंगे, कितना टाइम लगने वाला है, डेट के बारे में लिखेंगे, किस डेट को health talk प्रेजेंट किया जा रहा है, ठीक है। इसके बाद में प्रीवियस नॉलेज लिखेंगे हम ग्रुप मेंबर्स की, भाई टॉपिक से रिलेटेड पहले से कितनी इन्फॉर्मेशन है ग्रुप मेंबर्स को, ये हो जाएगा प्रीवियस नॉलेज में। फिर जनरल ऑब्जेक्टिव लिख लेंगे हम, जनरल ऑब्जेक्टिव क्या हो जाएगा, at the end of the health talk the group will be able to know about alcoholism. मतलब कि जब health talk हम कंप्लीट करवा देंगे तो जो Alcoholism है उसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन सभी को मिल जानी चाहिए, ये हमारा जनरल ऑब्जेक्टिव रहेगा, ठीक है। इसके बाद अब स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव लिख लेंगे, इसके अंदर क्या हो जाएगा, at the end of the health talk the group members know about, ये सारे जो भी टॉपिक हैं पॉइंट हो गए हमारे, ये स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव के अंदर आ जाएंगे, इंट्रोडक्शन से लेकर प्रिवेंशन तक, ठीक है, ये स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे। इसके बाद हम टेबल बना लेंगे जिसके अकॉर्डिंग पूरा health talk हम कंप्लीट करने वाले हैं, बनाने वाले हैं, जिसके अंदर हमारे अलग-अलग कॉलम हो जाएंगे, सीरियल नंबर का, इसके बाद स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव का कॉलम हो जाएगा, time, content, teaching activity, एवियर्स और इवाल्यूएशन, ये सारे कॉलम हो जाएंगे जिनके अंदर हम चीज़ें लिखने वाले हैं। सबसे पहले पॉइंट नंबर वन डाल के इंट्रोडक्शन ऑफ Alcoholism, तो इसके बारे में इंट्रोडक्शन लिख लेंगे हम Alcoholism का, कंटेंट वाले कॉलम के अंदर ये हो जाएगा इंट्रोडक्शन। इसे लिखने के लिए आप वीडियो क्वालिटी हाई कर लें और वीडियो पॉज करके आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा टीचिंग लर्निंग एक्टिविटी के अंदर मेथड के बारे में लिख लेंगे हम, कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हैं हम। इसके बाद एवियट्स में एवियट्स के बारे में लिख लेंगे, कौन कौन सा एवियट्स चूज़ कर रहे हैं हम, जैसे ब्लैक बोर्ड, वाइट बोर्ड, आप फ्लैश कार्ड, ठीक है, प्रोजेक्ट वगैरह जो भी यूज़ कर रहे हो वो लिख लेंगे। और लास्ट में एवाल्यूशन के लिए हम क्या करते हैं, जब हम इंट्रोडक्शन प्रोवाइड करवा देंगे तो लास्ट में क्वेश्चन कर लेंगे हम, जैसे कि what is Alcoholism, ठीक है, ये इंट्रोडक्शन हो जाएगा। इंट्रोडक्शन के बाद हम डेफिनेशन लिख लेंगे Alcoholism की, ये डेफिनेशन हो जाएगी, इसे भी क्लियरली वीडियो क्वालिटी आप तो हाई कर लें और आराम से वीडियो पॉज करके इसको लिखते जाएं, ठीक है। ये डेफिनेशन हो जाएगी। डेफिनेशन के बाद इंसिडेंसेस लिख लेंगे, ये इंसिडेंस हो जाएंगे Alcoholism के। इंसिडेंस के बाद एटियोलॉजी लिख लेंगे, भाई क्या क्या इसके कारण रहेंगे या कौन कौन से इसके एटियोलॉजिकल फैक्टर हैं Alcoholism के, ये एटियोलॉजी हो जाएगी। एटियोलॉजी के बाद क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस, मतलब कि साइन सिम्टम्स क्या क्या देखने को मिलेंगे हमें, ठीक है।
ये क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन हो जाएंगे Alcoholism के। इसके बाद में ट्रीटमेंट लिख लेंगे हम, कौन-कौन से भाई थेरेपीज प्रोवाइड करवा सकते हैं, किस प्रकार से Alcoholism, अगर Alcoholism समस्या है जो भी एक कह सकते हैं हम कंडीशन है, इससे किसी व्यक्ति को कैसे छुटकारा दिलाया जाए, तो कैसे ट्रीट करेंगे हम इसको, ठीक है, एक डिजीज़ मान के चलते हैं। तो ये मेथड हो जाएंगे कुछ ट्रीटमेंट के जिसके ज़रिए Alcoholism जो समस्या है इसका निवारण किया जा सकता है, जैसे aversion therapy, behavioural therapy, self help group, cognitive behaviour therapy, ये सब हम प्रोवाइड करवाएंगे। तो इससे अगर जो पेशेंट है वो छूटना चाहता है, मतलब Alcoholism छोड़ना चाहता है, शराब पीना, अगर उसकी स्वेच्छा है, इच्छा है, तो हम इनके ज़रिए इसको ट्रीट कर सकते हैं इस समस्या को, ठीक है। ये हो जाएगा ट्रीटमेंट ऑफ Alcoholism। इसके बाद में प्रिवेंशन, भाई कैसे बचाव किया जा सकता है, ठीक है, ये प्रिवेंटिव मेथड हो जाएंगे कुछ, प्रिवेंशन ऑफ Alcoholism, ठीक है। इसके बाद समरी लिख लेंगे हम। समरी के अंदर क्या क्या हो जाएगा, today we have discussed about the today we have discussed about the Alcoholism under the following headings, ये समरी हो जाएगी इसकी। समरी के बाद कंक्लूजन लिख लेंगे हम। At the end of the health talk the knowledge of the student group are improved, their all doubts related to alcoholism was cleared. ये कंक्लूजन हो जाएगा। जब हम पूरा health talk प्रोवाइड करवा देंगे तो लास्ट में कंक्लूजन क्या निकल रहा है इसका। इसके बाद सबसे एंड में हम क्या लिखेंगे, बिब्लियोग्राफी। भाई हमने जो भी इंफॉर्मेशन लिखी है तो कौन-कौन सी बुक का रेफरेंस लिया है, ठीक है, ये बिब्लियोग्राफी हो जाएगी। पहली बुक हो जाएगी कैपिनेर्जिया essential of mental health nursing, इसके बाद सेकंड हो जाएगी आर श्रीवानी और थर्ड हो जाएगी सैमुअल बी गोज की अमेरिकन साइकाट्रिक एसोसिएशन द्वारा लिखी हुई है बुक जो भी है, ठीक है, ये बिब्लियोग्राफी हो जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्दी प्राप्त हो। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, वहाँ पर मैं आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा। धन्यवाद।